कितना पानी दें, कैसे पानी दें, कौन सा पानी दें, कई तरह के सवाल ना आपके कमेंट बॉक्स में होते हैं। तो मैंने सोचा कि इस सवालों का जो जवाब है ना, जो एक्सपर्ट है, अर्बन एक्सपर्ट है, वही दे सकता है और वो है प्रवीण मिश्रा जी। तो आज मैं आ गया हूँ फिर से बुरारी और इनसे मैं जानने की कोशिश करूँगा कि पानी देने का सही तरीका क्या होता है। तो इनसे जानेंगे, डिटेल में नॉलेज लेंगे कि भाई आखिर क्या तरीका होता है, क्योंकि कई लोग मग्गे से डालते हैं, कई लोग अलग-अलग तरीके से डालते हैं, बट लेकिन सही तरीका क्या होता है ये जानना बहुत ज़रूरी है, जिससे कि आपके जो प्लांट है ना वो लॉन्ग टर्म तक चले और अच्छे रिजल्ट्स दें। तो चलिए ये वीडियो स्टार्ट करते हैं। प्रवीण मिश्रा जी से हम जानते हैं सारी क्वेरी, और अगर कोई कोई क्वेश्चन होगा तो आप इनको कॉल भी कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर दीजिएगा। जो नंबर है वो आपको स्क्रीन पर भी दिख रहा है और डिस्क्रिप्शन में छोड़ दूंगा, तो आप वो भी जाके देख सकते हैं। तो चलिए ये वीडियो स्टार्ट करते हैं और बात करते हैं प्रवीण मिश्रा जी से। तो नमस्कार सर।
नमस्कार नमस्कार अनीश जी, नमस्कार।
पानी दे रहे हैं।
जी जी। सम्मानित नागरिकों नमस्कार, मैं प्रवीण मिश्रा आज उपस्थित हो गया हूँ। बागवानी में खास करके जब अर्बन किचन गार्डनिंग करते हैं तो पानी देने की तरकीब पर बात होगी। बहुत सारे बहुत सारे हमारे गार्डनर मित्र खास करके पानी देने की चुनौती को लेकर हमेशा परेशान रहते हैं या फिर प्रश्न पूछते रहते हैं। पानी एक बहुत ही महत्वपूर्ण अवयव है, बहुत ही महत्वपूर्ण घटक है, क्योंकि पानी के बिना पौधों का जीवन संभव नहीं है।
हम्म।
तो जल ही जीवन है, इस बात को सार्थकता से सा, के साथ हम लोग समझते हैं कि पानी देने के बाद ही पौधों में गति आती है और बहुत नन्हे पौधे हैं तो इस तरह से छिड़काव से पानी दिया जाना ज़रूरी है। और पौधों को खास करके जब कभी भी हम बात करें तो पौधों को बारिश की जो बूंदें होती है, खास करके जब ड्रेजलिंग होती है, इस तरह की बूंदें ज़्यादा पसंद होती है। यदि हम लोग लगातार और तेज़ बौछारें यदि पानी का पौधों में डालेंगे तो पौधों के साथ ये विपरीत होगा और पौधे कहीं ना कहीं स्ट्रेस झेलेंगे। तो पौधों को भी एक इस तरह का सेंटिमेंटल टच होना चाहिए कि पौधों के साथ बारिश की बूंदें आपको देने के जैसा ही कुछ एक माहौल बनाने की ज़रूरत है। और जब आप इस तरह से पानी देंगे तो पौधे भी काफ़ी अच्छे चलते हैं। पानी देने की जब प्रैक्टिस की बात हो रही है तो ये बता दें कि पौधों को बारिश की नन्ही बूंदें, खास करके ड्रेजलिंग वाली जो बूंदें होती है, बूंदाबांदी वाली जो बूंदें होती है, ज़्यादा पसंद होती है। वहीं पौधों के साथ साथ यदि मिट्टी में जल धारण करने की क्षमता यदि विकसित होगी तो धीरे धीरे जो पानी पौधों को मिलेगी, इससे पौधे अच्छे से जल ले सकेंगे। और एक साथ ज़्यादा बारिश हो जाए, ज़्यादा पानी लग जाए, उसके बाद पानी ड्रेन आउट हो जाए, तो आप देखेंगे कि ऊपरी परत के बाद अंदर नीचे तक मिट्टी में पानी पहुंच नहीं पाया है और वाष्प बनकर ये पानी सारा उड़ जा रहा है। तो हम लोग यहाँ पर इसे कंट्रोल करेंगे और सॉइल मिक्स में यदि ऑर्गेनिक मैटर अच्छा है तो आपका पानी जल धारण, आपका मिट्टी जल धारण करने की क्षमता वाला बना लेगा और पानी हाइड्रोजन और ऑक्सीजन पौधों के लिए भी बहुत ज़रूरी अवयव है। और यहीं से सूर्य के प्रकाश के साथ साथ पौधे एक्शन में आते हैं, माइक्रोबियल एक्टिविटीज़ होती है और पौधों में गति प्रदान होता है और पानी के द्वारा हर एक पोषक तत्व पौधों के प्रत्येक भाग में पहुंचना शुरू हो जाता है। तो हम लोग ये बात करें कि एक तो ये आस्पेक्ट हो गया हम लोगों का, दूसरा है कि लोग मग्गे से भी पानी देते हैं और गमले में एक एक दो दो मग्गा भी पानी डाल देते हैं। मग्गा से पानी देने का मतलब है कि आपने सिर्फ फॉर्मेलिटी कर दिया है कि पौधों को पानी चाहिए, पौधों को साथ साथ नॉरिशमेंट भी चाहिए, आपका लगाव भी चाहिए और पौधों के साथ जब आपका जुड़ाव होगा तो पौधे भी अच्छा परफॉर्म करेंगे क्योंकि पौधे सजीव हैं। और इस बारे में हम लोगों ने देखा कि आप एक साथ भर भर के मग्गा न डालें, आप धीरे धीरे जैसे स्लाइन का, जैसे हम लोग शरबत पीते हैं, जैसे कोई सिप सिप लेकर कोई चीज़ें पीते हैं और ये धीरे धीरे घूंट घूंट काम करता है, इसी तरह से हम लोग पौधों को भी डालेंगे तो पौधे जड़ वहाँ पर धीरे धीरे इसे एक्सेप्ट करेंगे और पौधों का विकास भी होगा। एक साथ ज़्यादा पानी डालेंगे तो पौधे इरिटेट होंगे और ज़्यादा पानी के वजह से हो सकता है कि नुकसान भी हो। इसके अलावा गर्मियों के समय में यदि हम लोग ज़्यादा पानी डालते हैं तो दिन के समय में तापमान बढ़ने का भी असर पौधों के जड़ में पड़ता है और विपरीत असर हो जाता है और पौधे ख़राब हो जाते हैं। वहीं सर्दियों में यदि हम लोग पानी डालेंगे तो अर्ली मॉर्निंग यदि पानी डालते हैं तो भी नुकसान होता है और लेट इवनिंग आवर में डालेंगे तो खास करके अर्बन किचन गार्डनिंग में, कंटेनर गार्डनिंग में इसका नुकसान भी हो सकता है, जिसके बारे में अभी आगे भी बातचीत चलेगी। साथ में यदि हम लोग बात करें तो आपके पास यदि बहुत ज़्यादा कुछ नहीं है, इस तरह का स्प्रे गन है, इसमें अलग अलग नोज़ल होता है, तो हम लोग जो ड्रेजलिंग वाला नोज़ल होता है उससे ये पानी डालें तो ज़्यादा अच्छा असर करता है। वहीं हम लोग अलग अलग फव्वारा विधि वाला यदि प्रयास करेंगे तो इसका भी अच्छा असर पड़ता है। और पौधों को जब फूल ना आया रहे उस समय में ऊपर से नीचे तक, पत्तों में, पत्तों के बैक साइड में, पत्तों के पीछे में, तने में, स्टेम में और नीचे मिट्टी में, सभी जगह ऊपर से नीचे तक, जैसे कि नहलाने वाला, स्नान करने वाला, इस टाइप का यदि पानी आप डालते हैं तो पौधे ज़्यादा परफॉर्म करते हैं, ज़्यादा अच्छे से परफॉर्म करते हैं। क्योंकि जो भी कुछ धूल कण यदि पत्तों में लग रहा हो और इसके वजह से यदि फोटोसिंथेसिस की क्रिया में बाधा पहुंच रहा हो तो पौधों में यदि आप पानी डालेंगे, पत्तों में पानी डालेंगे तो इसका असर पड़ेगा। वहीं दूसरी ओर पत्तों के द्वारा भी पानी पौधे एक्सेप्ट करते हैं, पानी लेते हैं और बहुत ही अच्छा रिजल्ट भी आता है। लेकिन यदि फ्लावरिंग आ रही हो तो थोड़ा बचे और फ्लावरिंग के समय में ड्रिप के द्वारा भी हम लोग पानी की सप्लाई कर सकते हैं। इसके बारे में कोई आपके पास कोई ड्रिप हो या फिर ड्रिप ना हो, खास करके कंटेनर गार्डनिंग में, तो आप नीचे में ज़मीन में पानी डालिए, न कि ऊपर पूरे पत्तों में। फ्लावरिंग के समय में थोड़ा पानी डालने के समय में ध्यान रखना चाहिए और कोशिश कीजिए कि पौधों में मिट्टी में पानी डाला जाना चाहिए। और इस तरह से हम लोग विशेष रूप से पानी डालने की प्रक्रिया पर जब बात कर रहे हैं तो आगे और नई टिप पर बातचीत चलेगी। पौधों को पानी देने के लिए तो ये तरकीब है कारगर जिसकी आप फवारा से देते हैं, लेकिन यहाँ बात हो रही है कि पौधों को पानी आखिर कितना दिया जाए और इसे यदि चेक करना हो तो कैसे हम लोग चेक करेंगे।
हालांकि यदि हम लोग बात करें, टेक्निकली बात करें तो 10 से 30 प्रतिशत तक का जो पानी है ये पौधों में, मिट्टी में होना चाहिए और मौसम के अनुसार ये थोड़ा घट बढ़ सकता है। लेकिन हम लोग बात करते हैं कि आखिर इसे किस किस तरह से चेक करेंगे कि हमारे पौधों में सही पानी की मात्रा है या नहीं है। तो इसके लिए हम लोगों ने एक देसी तरीका निकाला है, जो कि घर में यदि आप कर रहे हैं तो आप उस तरीके से भी अपने पौधों के गमलों की मिट्टी को समझ कर और पानी को चेक कर सकते हैं। तो आपने क्या करना है कि यदि आपके पास टमाटर, मिर्च, बैंगन है तो उन पौधों में जब आपने पानी डाल दिया, पानी डालने के बाद आप जब मिट्टी को हाथ में लेंगे तो इस तरह से मिट्टी में, इस तरीके से मिट्टी में आपका एक लड्डू सा बन जाए। यदि लड्डू बन रहा है तो पौधों के लिहाज से ये पानी सही है। इसके बाद बात करते हैं कि यदि आपके पौधे कुछ एक ऐसे हैं जिनको कम पानी की ज़रूरत है तो ऐसे लड्डू बनकर और ये टूट जाए, बेसन की लड्डू के जैसा परफॉर्म कर ले, तो समझिए कि आपके मिट्टी में पानी की मात्रा पौधों के लिहाज से सही है, जो कि सकुलेंट पौधे, पाम में या कुछ हार्डी पौधे में इस तरह का बेसन के लड्डू जैसा यदि टूट गया तो समझिए कि पानी अच्छा है। इसके बाद बात करते हैं कि यदि लीफी वेजिटेबल्स है तो पानी की मात्रा कितनी होनी चाहिए। लीफी वेजिटेबल्स की बात करेंगे तो वहाँ पर इतनी मात्रा हो कि आपके मिट्टी में इस तरह की नमी हो और जब आप इसे ऐसे करेंगे तो थोड़ा पानी निकले, लड्डू बनने के बाद हल्का पानी निकले तो आप समझिए कि ये आपका लीफी वेजिटेबल्स के लिए पानी बिल्कुल सी बिल्कुल ही सही चल रहा है और लीफी वेजिटेबल्स को थोड़ा ज़्यादा पानी की ज़रूरत लगती है। इसके अलावा मौसम के अनुसार भी पानी की मात्रा रख सकते हैं। मौसम में जैसे गर्मियों की बात करें तो अर्ली मॉर्निंग और लेट इवनिंग आवर में आप पानी दे सकते हैं। गर्मियों के समय में दोपहर के बाद काफ़ी गर्म होता है, इसलिए कोशिश करेंगे कि कहीं पानी का इंतज़ाम कर लें और टैंक का पानी जो काफ़ी गर्म होता है ये पौधों को शाम के समय ना दें। वहीं सर्दियों की यदि हम बात करें तो सर्दियों का अभी चूँकि समय चल रहा है तो हम लोगों ने देखा है कि सर्दियों में जब गुनगुनी धूप निकल जाए 10 से 11 बजे के आसपास और दिन के 2 बजे तक जब गुनगुनी धूप हो उस समय में आप पानी देंगे तो काफ़ी अच्छा असर होगा और गुनगुनी धूप में जो क्रिया है वो सक्रिय हो जाएगी और पौधों को इसका काफ़ी अच्छा फ़ायदा भी मिलेगा। बागवानी के लिहाज से यदि हम बात करें तो अर्बन सेक्टर में छोटी-छोटी ऐसी बातें हैं जो कि काफ़ी असर डालता है। और पौधों की यदि हम बात करें तो ये पौधे बिल्कुल भी इस तरह से चलते हैं, क्योंकि हम लोग यहाँ चूँकि प्रैक्टिस कर रहे हैं, हर एक पौधे का अलग-अलग स्टेज होता है। कुछ ख़राब पौधे भी होते हैं, कुछ सही पौधे भी होते हैं, कुछ छोटे होते हैं, कुछ बड़े होते हैं। सभी पर हम लोग प्रैक्टिस करके देखते हैं कि आपकी समस्या का किस तरह से निराकरण करें। वहीं हम लोग ज़मीन पर भी ट्रायल करते हैं, ज़मीन पर क्या रिजल्ट आ रहा है, हमारे इस तरह के ग्रो बैग में क्या रिजल्ट आ रहा है, और वही कुछ आप लोगों से भी हम लोग शेयर करते रहते हैं।
अर्बन किचन गार्डनिंग को सेटअप करने के लिए आपके लिए ज़रूरी है कि आप प्रशिक्षित हों, जानकारी जुटाएं और फिर जानकारी जैसे जैसे आपके पास होगी आप ज़रूर से सफल होंगे। इसी विश्वास के साथ आप बागवानी को भी आगे बढ़ा सकते हैं। आप सभी का बहुत धन्यवाद। पुनः मिलेंगे नई जानकारी के साथ, तब तक बहुत ध्यान से रहिएगा। Thank you very much, take care और नमस्कार।
नमस्कार सर। तो आपको मेरा ये वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर पसंद आया यहाँ तक देख लिया तो एक लाइक करना बनता है, लाइक कर दीजिए, फ्रेंड के साथ शेयर कर दीजिए, चैनल पर नए सब्सक्राइब करके जरूर जाइएगा। फिर मिलते हैं बहुत जल्दी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, नमस्कार।